जैस याराम दोस्तों आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि इस मकर संक्रांती यानि की सक्रात वाले दिन से आप तुलसा माता को बिंदी लगाने का नियम कैसे उठा सकते हैं और फिर उसका उध्यापन आप कैसे कर सकते हैं संपूर्ण विधी बताई है मैंने तो वीडियो को एन तक सरूर देखेगा तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं देखे सबसे पहले आप सक्रात वाले दिन सुभा जल्दी उठके स्नान वगरा कर लीजिएगा और उसके बाद आप पहले अपने पिछले साल के जो भी नियम पकड़ा हो उसका उध्यापन कर दीजिएगा और उसके बाद हम अपना नया नियम पकड़ेंगे तो देखे सबसे पहले आप अपने जो तुलसा माता का आपका गमला हो या बेडा हो उसके अच्छे से साप सफाई करके या तो आप रंगोली बना लीजिएगा या चोक पूर लीजिएगा लेकिन देखे जैसे मेरे हाँ पर थोड़ी सी उचाई पर मैंने रखा हुआ है तो यही पर मैं इस तरीके से स्वास्तिक बना लूँगी आप स्वास्तिक भी बना सकते हैं रंगोली बगर बना सकते हैं उसके बाद मैंने थोड़े से चावलो का आसन दे दिया है और सबसे पहले हम हमारा दिया जोड लेंगे और देखे दिया आप वैसे हो सके तो देशीगी का ही जोडे नहीं तो आप तिल के तेल का या सरसो के तेल का भी जोड सकते हैं और उसके बाद आप अपने दिये के आगे हाथ जोड लें क्योंकि अगर आप दिया जोडने के बाद हाथ नहीं जोडते तो उसका आपको संपून फल नहीं मिलता। उसके बाद देखिए हम तिलक कर लेंगे तो अगर आपने भी सालिक राभ भगवान रखे हों तो पहले आप उन्हें चंदन का तिलक कर लीजिएगा। और देखिए मैंने इनको सनान पहले ही करा दिया था तो आप पहले सनान करा दीजिएगा उनको भी और उसके बाद हम तुलसा माता को ड्रोली से तिलक कर देंगे। और देखिए आज इसे हम ये अपने मन में संकल्प लेंगे कि आब मैं तुलसा माता को बिंदी लगाने का नियम लेरी हूं। लगानी हैं जल सीचना है और जिस दिन हम तुलसा माता में बिंदी नहीं लगाएंगे या जल नहीं सीचेंगे किसी भी कारण से अगर छुटी होती है संडे है तो आप अगले दिन यानि कि रोज बिंदी लगानी है अगर किसी कारण से आप नहीं लगा पाते सुभे तो कोई बात नहीं आप शाम के समय भी लगा सकते हैं क्योंकि देखे चोटी बिंदी सुभे और शाम दोनों टाइम की जाती है तो इस तरीके से हम मातारानी को सुहाग देंगे और यह देखे जब पूरे एक साल कर लेंगे उसके बाद आपको इसका उध्यापन करना होगा तो उध्यापन में आपको कुछ समान चाहिएगा तो आप सुहाग का समान ले लिजिएगा और देखे यहां पर मैंने एक पैंशट का जोड़ा ले लिया है और एक साड़ी ले ले लिया है देखे सामर्थ के अनुसार आप दान जरूर करें उसके बाद देखिए आप अगर हो सकता है तो आप इस तरीके की चांदी की चुटकी जरूर लें तुलसा माता को चड़ाने के लिए और एक सोने की बिंदी भी आती है मार्केट में बहुत सस्ती मिलती है पत्रे पे बनी होती है वो हमारे सुभाग्य के लिए सुभाग के लिए अच्छा रहता है तो आप हो सके तो 5, 7, 11, 16 जितना भी हो सके आप उतनी सुभाग की चीज़े जरूर दान करें और देखिए आप चाहें तो इस तरह की पत्ते की बिंदी भी लगा सकते हैं माता रानी को रोज तो देखिए इ आप जो पुरानी बिंदी होगी वो उतार के चाहें तो आप अपने माथे पर भी लगा सकते हैं माता रानी से सुभाग ले सकते हैं और नई बिंदी आप माता रानी को लगा दे तो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं या आप चाहें तो रोली की बिंदी भी लगा सकते हैं म साथ में देखे आप कुछ दक्षना जरूर ले लिजिएगा ताकि अगर कोई भी तुटी हो गई हो हमसे कुछ भूल हो जाए तो वह हमारी पूरी हो जाए तो देखे यहां पर मैं भी मातारानी का थोड़ा सा सिंगार जरूर से कर दूंगी तो यह देखे हम दो दो चूड़ तो चुन्य उड़ा सकते हैं या आप जो साड़ी दान में देंगे आप उसी से साड़ी भी पिना सकते अपने गमले को तो इस तरीके से आप मातारानी का सिंगार कर दीजिएगा अच्छे से और यह देखे यह महावर वगैरा जो ऑगयरा जो होती है वो भी आप लगा सकते मोठसा पप्राइं ने चाहते हैं मातरान को इस तरीके से लगा दें जितना हो सके यह साफ से आपसा आप मातारान का सिंगाल करें और यह देखे जो माता रानी का गमला होता है आप चाहे तो उस पे भी लगा सकते हैं तो देखे यहाँ पर मैंने रोली की टिकी लगा दी थी अब उसके बाद यहाँ पर मैं महंदी की टिकी लगा रही हूं उसके बाद जो सुहाक का समान है वो माता रानी को छुआ दें आप चूड़ी वगरा छुआ दें और ये साड़ी वगरा यही पर थोड़ी देर के लिए आप जरूर रखें और उसके बाद आप हात में जल लेते वे इन सब चीजों को मिनस दे तो देखिए जिसे मैं आपको ह नंद की बेटी यानि की भांजी को दे सकते हैं बहुत पुन मिलता है भांजी को दान की चीज़े देने का मेरे पास काफी कमेंट पी आए वे हैं कि भांजी को क्या दे नहीं दे तो मैं आपको बता हूँ कि भांजी वगरा को दान देने का बहुत ज़दा फल मिलता है तो तो यहाँ पर मैंने लड्डू बनाए है तिल गुड के उनका भोग लगा दिया है तो आप कोई भी सक्रात्ते मिठाए वगरा का भोग लगाए मातराने को उसके बाद मातराने की आर्थी कर लें आप इस तरह से उसके बाद चितना आपका सामर्थ हो उस हिसाब से आप मातराने की परिकम्मा जरूर करें 108 कर सकते हैं आप या आप चाहें तो 11 परिकम्मा कर ले 7 कर ले 5 कर ले कम से कम 2 या फिर एक तो परिकम्मा आप जरूर से करें तो इस तरहां से आप भी तुलसा मातव को बिंदी लगाने का नियम अपना सकते हैं उसका उध्यापन कर सकते हैं और ये जो आपने समान यहां पर रखा है उध्यापन करके आप थोड़ी देर तो यही रहने रख दें समान को उसके बाद आप इसे किसी भी सुहागन महिला को मंदिर में या फिर आप अंतानी को दे के आ सकते हैं तो आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे जरूर बताईएगा कमेंट करके और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो मेरा चैनल पसंद आ रहा हो तो इस वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजिएगा ताकि किसी के काम आ सकें लाइक कर दीजेगा और सबस्क्राइब करना तो बिलकुल भी मत भूलिएगा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जैसी अराम